एक समय के बात है, सुंदरपुर के जंगल में एक टूनी नाम की चिडिया रहती थी, उसकी एक जुडवा बेहन भी थी, जिसका नाम मुन्नी था टूनी जहां बहुत सुल्ची हुई और नेक दिल चिडिया थी वहीं दूसरी तरफ उसकी बहन मुन्नी चिडिया बहुत शरार्ती और चालाग थी अगर कोई भी पुरा काम होता तो यह समझ लीजिये कि उसमें टूनी चिडिया का हाथ जरूर होता पर डांट बेचारी टूनी को खाने पड़ती एक दिन की बात है देख मुन्नी तू अपनी आतों से बाज आजा वरना अच्छा नहीं होगा गलती तू करती है और डांट मुझे खाने पड़ती है तो क्या हूँ बड़ी बेहन को कभी कभी चोटी बेहन के बदले भी डांट खा लेनी चाहिए ये सिर्फ एक पार की बात होती तो चलता पर अब तेरी वज़ा से हर रोज मुझे डांट खानी पड़ती है बस अब बहुत हुआ मैं तुझे आखरी बार वार्निंग दे रही हूँ आगे से ऐसा कोई भी काम मत करना ठीक है ठीक है मैं आगे से ऐसा नहीं करूंगी टूनी ऐसा कहकर मुझे कमरे में चली जाती है टूनी के जाते ही मुझे अपने पुराने अंदाज में आ जाती है और मन ही मन कहती है मुझे इतनी असानी से पतलने वाली नहीं है मैं तो भाई शरारत करती रहूंगी और तुझे डांट खिलवाती रहूंगी ऐसे ही कुछ दिन बीच जाते हैं मुन्नी को एक दिन बहुत जोर की फूक लगती है और वे घर में खाना ढूनती है पर उसे कुछ भी खाने को नहीं मिलता फिर वे मन ही मन सोचती है यहां तु कुछ मिलने से रहा क्यों न मैं कालू कवे के आम के बाग में कुछ आम तोड़ कर ले आओ हाँ यह सही रहेगा ऐसा मन में ठान कर वे उड़ते हुए कालू कवे के आम के बाग में चली जाती है और रसीले रसीले आमों को देख कर उन्हें तोड़ने लगती है और ऐसे ही खूब सारे आम थोड़ लेती है और खा भी लेती है तबी वहां कालू कवा आ जाता है और उसे देखते ही मुन्नी चिडिया जल्दी से उड़कर वहां से नीम के पेड़ के पीछे छुप जाती है तभी वहां से टूनी चिडिया भी उड़ते हुए कहीं जा रही थी कालू टूनी को वही आम का चोड चिडिया समझ लेता है और उसे पकड़ लेता है अरे ओ चिडिया कहां जा रही है नमस्ते काका मैं तो अपनी सहली दीपा कबूतरी के पास जा रही थी बोलिए आपको कुछ काम है अरे वाह बहुत अच्छी एक्टिंग कर लेती हो तुम अब जादा बनो नहीं मैंने तुम्हें आम चुराते हुए देख लिया था बोलो तुम नहीं मेरे आम तोड़कर खाए है ना बोलो नहीं नहीं काका मैंने आपके आम नहीं खाए मैं सच बोल रही हूँ मेरा विश्वास कीजिए मैं तो अभी यहाँ आई हूँ और अपनी दोस के घर जा रही हूँ अच्छा अब चोरी करती पकड़ी गई तो बहाने बना रही है मैंने तुझे अपनी आखों से मेरे बाग में देखा था और तुम मुझे देखते ही भाग गई मैं छूट नहीं बोल रही काका मैं सच बोल रही हूँ मैंने आपके कोई आम नहीं खाए अच्छा तो तु ऐसे नहीं मानेगी रुक मैं तुझे अभी बताता हूँ कालू टूनी को उसके खड़ ले जाता है और उसके मावाप को उसकी चोरी के बारे में बताता है देखे भाई साब मैं आपकी बहुत इज़त करता हूँ पर आपकी यह लड़की यह आपकी इज़त मिट्टी में मिला देगी अरे अरे क्या हुआ कालू भाई साब आपकी इस पेटी को मैंने चोरी करते हुए रंगे हाथ पकड़ा है यह मेरे बाद से आम तोड़ कर खा रही थी और जब मैंने इसे चोरी करते पकड़ा तो यह मुझे जूट बोलने लगी पिता जी मैंने कोई चोरी नहीं की काका को कोई गलत फैमी होई है मैं इसे आखरी बार छोड़ कर जा रहा हूँ आगे से मैंने अगर कभी इसे चोरी करते पकड़ा तो सीधे फुलिस के हवाले कर दूँगा फिर मैं आपकी इज़त का भी ख्याल नहीं करूँगा ऐसा बोल कर वे कालू कवा गुस्से से वहां से चला जाता है और उसके जाते ही टूनी अपने पिता जी से कहती है पिता जी मेरा विश्वास कीजिए मैंने कोई चोरी नहीं की आप तो जानते हैं न मुझे मुझे लगता है ये मुनी ने किया है और सुभे वे घर में भी नजर नहीं आ रही है हाँ बेटा ये उसी कही काम होगा आने दे उसे देखता हूँ शाम को मुनी घर आती है और उसके आते ही टूनी और उसके पिता उसकी क्लास लगा देते हैं मैंने तुझे मना किया था ना फिर से ऐसा काम नहीं करना पर तुने मेरी बात नहीं मानी और तुने चोरी की और आज तेरी वज़ा से कालू काका ने मुझे डाटा और वो आकर पापा को भी खूब खरी-खोटी सुना कर चले गए हैं सब तेरी वज़ा से मुनी सर जुकाए सब सुन रही थी वे उनकी बातों को एक कान से सुनती और दूसरे कान से निकाल देती अगले दिन मुनी आज फिर कोई नई शरारत करने का प्लान बना रही थी फिर उसे चुन्नू तोते का खयाल आता है और वे उसके घर जाकर उसकी पतनी की कान की सोने की जुम्रे चुरा लेती है उसे चोरी करते हुए चुन्नू देख लेता है वे उससे बचने के लिए उड़ती हुई भागे चली जाती है रास्ते में मुन्नी से वे जुम्की कहीं खो जाती है हे भगवान अब तो वो चुन्नू तोता मुझे छोड़ेगा नहीं अब मैं क्या करूँ बेटा बसे भाग कर तू कहा जाएगी अब चल मेरी पत्नी की कान की जुमकी दे काका मुझसे वो कान की पाली गुम हो गई मुझे माफ कर दो क्या तूने वो जुमकी खो दी मुझे नहीं पता तू मुझे मेरी जुमकी वापिस दे कभी टूनी उड़ती हुए वहाँ आ जाती है मुनी रोते हुए उसे पूरी कहानी बताती है मुनी मैं तूझे कितनी बार समझा चुकी हूँ कि ये शरारत मत किया कर इन सबका तुझे एक दिन खामियाजा भुगतना पड़ेगा अप मैं तेरी कोई मदद नहीं कर सकती माफ कर दो माफ कर दो मैं आपसे बादा करती हूँ आगे से कोई शरारत नहीं करूँगी आपको कभी परिशार नहीं करूंगी पक्कावादा? हाँ दिदी, पक्कावादा इसके बाद टूनी उसे वे जुमकी दे देती है ये रही वे जुमकी, ले, दे दे काका को मैं जब यहाँ आई, तो मुझे जुमकी पड़ी होई मिली थी पर मैंने तुझे जुमकी पहले इसले नहीं दी क्योंकि मैं तुझे तेरी गलती का एहसास करवाना चाहती थी इसके बाद मुनी सुधर जाती है और कभी फिर से शरारत ना करने का प्रण लेती है सुन्दरवन के चंगल में एक टून्टूनी नाम की चिडिया अपनी मा रूपा चिडिया और सोतेले बाप सोनु कववे के साथ रहती थी सोनु बहुत लाल्ची और कामचोर कववा था उसने रूपा चिडिया से शादी उसके पैसों के लालच में ही की थी वे रूपा की बेटी टून्टूनी को बिल्कुल पसंद नहीं करता था वे उससे बहुत काम करवाता एक दिन की बात है रूपा अपनी दोस कोमल कबूतरी से मिलने बाहर गई हुई थी तभी वे सोनू कोवा टून्टूनी चिडिया के पास आता है और उससे कहता है ए रे टून्टने चिडिया चल मेरे लिए एक गलास पानी ले करा टून्टूनी अपना होंबग कर रही थी इसलिए उसे सोनू कोवे की आवाज सुनाई नहीं देती और वे अपने काम में ही लगी रहती है जब वो सोनू को पानी का गिलास लाकर नहीं देती तो सोनू बहुत गुसा हो जाता है और उसे गुसे में कहता है एह तुझे सुनाई नहीं देता क्या मैं कब से तुझे पानी लाने के लिए बोल रहा हूं माफ कर दीजिए पिताजी मुझे सुनाई नहीं दिया मैं अपना होमवक कर रही थी चल चल ये बहाने मत बना चल मेरे लिए एक कप चाई बढ़ा कर ला जल्दी कर पर अभी तो आपने पानी के लिए बोला था तो मैं चाई नहीं पी सकता क्या अब मेरा मन पानी पीने का नहीं है चाई पीने का है तो तुस्से जो कहा है वह पूरा कर और जल्दी से मेरे लिए गर्मा गर्म चाई बना कर ला पर पिताजी मुझे चाई बनानी नहीं आती मैं कैसे चाई बना पाऊंगी तो चाई बनाने के लिए क्या मैं तेरे स्वर्ग वासी बाप को बुला कर ला हूँ हम चल अब जादा मेरा दिमाग बत्खा और मेरे लिए अच्छी से चाय बना कर ला सोनू की ये बाते सुनकर टुंटुनी रसोई में चली जाती है और जैसे तैसे सोनू के लिए चाय बनाती है और उसे लाकर देती है ये लीची चाय पिता जी सोनू वो चाय पीता है और उस चाय का टेज पिलकुल खराथ था इसलिए वे चाय टूंटूनी के उपर फैंक देता है ये चाय बनाई है तूने ले पी ले खुद ही इतनी बड़ी हो गई पर कुछ काम नहीं आता एक धंकी चाय बनानी भी नहीं आती पता नहीं कब तक इन दोनों मा बेटी को जेलना पड़ेगा पिता जी मेरा चहरा बहुत चल रहा है मुझे बहुत दर्द हो रहा है मुझे डॉक्टर के पांस ले चलिए तेरी मा मुझे कोई नोटों की गड़ी नहीं थमा गई जो मैं तेरे उपर खर्च करता फिरू ऐसा कहकर सोनो कववा वहां से चला जाता है और टुन्टुनी चिडिया दर्द से करहा रही होती है और अपने पापा की तस्वीर देखकर उनसे कहती है पापा अगर आप सिंदा होते तो कितना अच्छा होता आप मुझे कितना प्यार करते और बहुत जगा खुमाने के लिए भी ले जाते पर ये पिताजी ऐसे नहीं है ये मुझे बिल्कुल भी प्यार नहीं करते और मुझे डाड़ते रहते है आज देखिए उन्होंने मेरे साथ क्या किया उन्होंने गरम-गरम चाहे मेरे उपर फैक दी और मेरा चेहरा चल रहा है ऐसे रोते-रोते टुन्टुनी चुडिया वहीं पर सो जाती है शाम को सोनु कोवा वापस आ जाता है और टुन्टुनी से कहता है ए टुन्टुनी याद रखना अगर तुमने आज की बात किसी को बताई तो अच्छा नहीं होगा नहीं तो आज तो कुछ भी नहीं मैं एक दिन तुझे इससे भी ज़्यादा दर्दूंगा नहीं पिताजी मैं किसी को ये बात नहीं बताऊंगी बस आप मुझे मार ना मत ठीक है ठीक है चल मेरे पैर दबा मेरे पैरों में बहुत दर्द हो रहा है ठीक है पिताजी मैं अभी दबाती हो और ज़रा अच्छे से दबाना ऐसा कहकर टुन्टुनी उस सोनु की पैर दबाने लगती है तभी सोनू उससे कहता है तेरे हातों में जान नहीं क्या जरा ढंक से दबा खाने को तो पूरा दिन खाती ही रहती है पर शरीर में जान बिल्कुल भी नहीं है ठीक है पिता जी मैं और अच्छे से पैर दबाती हूँ ऐसा कहेकर टूंटूनी सोनू के पैर अच्छे से दबाती है तभी रूपा चिडिया वापस आ जाती है और टूंटूनी को सोनू के पैर दबाते देखकर टूंटूनी से सवाल करती है बेटा टूंटूनी तू ये क्या कर रही है और सुनू जी आप क्यों टूंटूनी से पैर दबवा रहे हो आपको शरम नहीं आती इतनी छोटी बच्ची से ऐसा काम करवाते हुए नहीं मा इसमें पिताजी का कोई दोश नहीं है वो तो मैंने ही पिताजी से पैर दबाने के लिए कहा था क्योंकि पिताजी दिन भर कितनी मेहनत करते हैं इसलिए भे ठक जाते होंगे तो क्यों ना मैं उनके पैर दबा कर उनकी कुछ सेवा कर दू हाँ रूपा हाँ मैं तो टुन्टुनी बिटिया को कबसे मना कर रहा था पर ये मेरी बात सुन ही नहीं रही थी फिर मैंने सोचा क्या बच्ची का मन दुखाया जाए इसलिए मैंने भी इसकी मांग मान ली अरे मुझे माफ कीजिएगा मैंने कुछ कलत ही सोच लिया था अरे रूपा कोई बात नहीं बाकी मैं टुन्टुनी बिटिया को अपनी जान से जादा चाहता हूँ एक ही तो बेटी है मेरी ऐसा खेकर वे सबी खाना खाकर सू जाते हैं पर आज रात को सोनू को नीन नहीं आ रही थी वे मन ही मन किसी नए जाल को बुनने में लगा था आज तो बाल बाल बच गए वरना अगर रूपा को ये बात पता चल जाती कि मैं टुन्टुनी से जबरन काम करवाता हूँ तो वो मुझे खर से निकाल फैकती और मैं फिर से दर बदर की ठोकरे खाता फिरता समझदारी इसी बात में है कि अपने प्लैन को जल से जल पूरा किया जाए और इन दोनों मा बेटी को मार के यहां से 9-11 हुआ जाए अगली सुभा सोनु को वा जल्दी उठकर सब के लिए नाश्ता बनाता है और उस नाश्ते में जहर मिला देता है और सब को खाने के लिए बुलाता है आजाओ आजाओ रूपा और मेरी प्यारी बेटी टुंटुनी जल्दी आजाओ देखो पापा ने आप दोनों के लिए अच्छा अच्छा खाना बनाया हुआ है जल्दी से आजाओ अरे वाँ, खुश्पु तो बहुत अच्छी आ रही है पर आपने क्यों सुबह सुबह इतनी मेहनत की मैं उठकर खाना बना देती न अरे तुम तो रोज खाना बनाती हो आज मैंने बना लिया तो क्या हो गया चलो यह सब छोड़ो और तुम दोना नाश्टा करो ऐसा कहकर वे दोनों खाना खाने लगती है कुछी निवाले खाने के बाद वे दोनों बेहोश हो जाती है और सोनू जोर-जोर से हसने लगता है यह हुई ना बात यह दोनों मा बेटी तो भगवान को प्यारी हो गई है तो देर किस बात की सारा पैसा और जेवर लेकर यहां से भाग जाता हूं वे लोकर से पैसे और जवारात निकाल कर भागने लगता है तभी रूपा और टूंटूनी जाग जाते हैं और उसे पकड़ लेते हैं ऐसे नहीं जाने देंगे आपको पिता जी पहले प्रिसाद तो लेते जाईए तुम दोनों तुम दोनों जिन्दा कैसे बच गई तुम्हें तो मैंने अभी अपने हातों से जहर खिलाया था हाँ मुझे पता है कि तुमने हमें मारने के लिए खाने में जहर मिलाया था और तुम हमें मारना चाहते थे पर अफसोस ये हो ना सका क्योंकि मैंने तुम्हें पहले ही खाने में जहर मिलाते देख लिया था और उसके बाद मुझे टूंटूनी ने सब सच बता दिया कि कैसे तुम मेरे जाने के बाद उस पर अत्याचार करते हो तुम्हें शरामानी चाहिए सोनु कवे मैंने तुम्हें अपना पती माना और अपनी बेटी का बाप पर तुम विश्वास के लायक ही नहीं हो हाँ मा ये बहुत गंदे पिताजी है मुझे ऐसे पिताजी नहीं चाहिए के मार कर घर से निकाल देते हैं जाओ यहां से तुम्हारे जैसे पापी पक्षी के लिए मेरे घर में कोई जगा नहीं है और आइंदा से मुझे अपनी ये गंदी शकल मत दिखाना निकल जाओ यहां से